तो वाइज आज की इस वीडियो में हम लोग ये ट्रांस्पेरंट टेक्स्ट इफेक्ट बनेंगे वो भी अडोबी फोटो शॉप में तो चलिए स्टार्ट करते हैं और इसलीक्ट कर कर्ना थेक्ट रहु सब्सक्ट करने के बाद प्रते हैं और and write any type of text and press ctrl T and adjust it on subject उसके बाद text layer को duplicate कर लेना है उसके बाद आपको अपनी text layer पर left click करना है and select color to shape rectangle tool को select करींगे and then select view color to non उसके बाद stroke पे color add करेंगे और उसके बाद stroke को बढ़ा देंगे उसके बाद इस text layer को mask subject layer के नीचे रख देंगे अगर आपको stroke शोर नहीं हो रहा तो आप stroke को बढ़ा सकती है now you can see the final result so guys अगर आपको मेरी वीडियो उपसंद दाए है so don't forget to like, share and subscribe so see you in the next tutorial